दोस्तों, आप लोग सुन रहे हैं फोर्ट्स की कहानियाँ। नहीं, अंदर मत आना। दरवाज़ा खोलते ही चीखते हुए स्वर आया। आवाज़ दिया की ही थी, बेटा मैं हूँ मम्मा। कहते हुए उसकी माँ उस अंधेरे कमरे में आगे बढ़ी। पीछे पिता थे। दोनों धीमे धीमे कदमों से चल रहे थे। उनके दिल धड़क रहे थे। रंगहीन समय कितने ही रंग दिखला देता है। जिस बेटी को जन्म दिया, पाला पोसा, आज अपनी ही उसी बेटी से डर लग रहा था। दो दिनों पहले वे एक रिश्तेदार की शादी में शहर से बाहर गए थे। दिया घर में अकेली थी। आज सवेरे लौटे ही थे कि घर के दरवाजे पर पहुंचते ही एक पड़ोसी भागा भागा आया और उन्हें बताया कि पिछली रात उनके घर से अजीबोगरीब आवाज़ें आ रही थी और उनका पालतू कुत्ता रो रहा था, जो आज सवेरे घर के पीछे हिस्से में लहूलुहान मरा हुआ पड़ा दिखाई दिया। दिया के माता पिता दोनों भूत प्रेत पर विश्वास करते थे। उन्हें संदेह हो गया कि हो ना हो कोई ऊपरी बाधा हुई है। नहीं, तू मेरी मम्मा नहीं है, तू आरती है। दिया फिर चीखी। हाँ बेटा, मैं आरती हूँ तेरी मम्मा। माँ का स्वर फिर से लड़खड़ाने लगा। उसी समय पीछे आ रहे दिया के पिता ने कमरे की बत्ती ऑन की, जिस पर दिया फिर चीखी, बंद करो इसे, मुझे तकलीफ होती है। रोशनी होते ही दिया की हालत देखकर उसके माता पिता भौचक्के रह गए। बिखरे बाल, अपनी माँ की शादी की साड़ी पहने हुए दिया किसी पागल से कम नहीं लग रही थी। रोशनी से बचने के लिए दिया ने अपना चेहरा अपनी हथेलियों से ढक रखा था। दिया, ये क्या है? उसके पिता हिम्मत कर बोले और दिया ने अपने हाथ अपने चेहरे से हटाए। लाल सुर्ख आंखें और होठों पर जमे खून को देखकर दोनों बहुत घबरा गए। दिया, माँ इससे अधिक कुछ कह नहीं पाई और वहीं बेहोश होकर गिर गई। कौन हो तुम? पिता ने डरते डरते पूछा। रक्त पिशाचिनी कहते हुए दिया अट्टहास करने लगी, जिसे सुनकर पिता बेतहाशा डर गए। उन्होंने अपनी पत्नी को अपनी बाहों में उठाया और भागते हुए बाहर चले गए। कमरे से बाहर निकलते ही उन्होंने दिया के कमरे का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया। बाहर जाकर उन्होंने जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और फ़ोन किया। उधर से जय राधे का स्वर आया। उन्होंने प्रत्युत्तर दिया, जय राधे। गुरुजी, दिया को कुछ ऊपरी बाधा हुई है, कृपया जल्दी निवारण करें। कुछ पलों की चुप्पी के बाद वहाँ से स्वर आया, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, मैं स्वयं ही आता हूँ। इतनी ही देर में उनकी पत्नी को भी होश आ गया था। वे दोनों घर के बाहर सीढ़ियों पर जाकर बैठ गए। कुछ ही देर में एक चमचमाती महंगी गाड़ी उनके घर के पोर्च में आकर रुकी, जिसे देखकर दोनों के दोनों खड़े हो गए। गाड़ी में सफ़ेद धोती कुर्ता पहने तेजस्वी चेहरे वाला एक आदमी बाहर निकला। दोनों उस आदमी की तरफ लगभग दौड़ते हुए बढ़े और उनके पैर छुए। उस आदमी ने मुस्कुराते हुए दोनों को आशीर्वाद दिया और कहा, तुम्हारे चेहरे बता रहे हैं कि समस्या विकट है, चलो अंदर चलते हैं।
जी गुरुजी, दिया की माँ सिर्फ इतना ही कह पाई। अंदर जाते ही गुरुजी आंख मींच कर खड़े हो गए। लगभग दस मिनट उसी मुद्रा में खड़े रहने के बाद गुरुजी बोले, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, चलो दिया के कमरे में चलते हैं। गुरुजी का साथ पाकर दिया के माता पिता का आत्मविश्वास और भी बढ़ गया था। वे तीनों दिया के कमरे खोलकर अंदर गए। वे अंदर पहुंचे ही थे कि दिया दौड़ कर आई और एक बच्चे की तरह गुरुजी से लिपट गई। गुरुजी मुस्कुराते रहे। दिया घबराए हुए स्वर में बोली, गुरुजी मुझे बचा लो, गुरुजी मुझे बचा लो, मुझे माँ महिष मर्दिनी के मंदिर ले चलो। कहते हुए वह बेहोश हो गई। गुरुजी ने उसे पलंग पर लिटाया और खुद खड़े होकर पूरे कमरे का मुआयना करने लगे और फिर वही शब्द दोहराए, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे ही उन्होंने यह शब्द कहे, दिया बुदबुदाने लगी, हम्म हम्म,
रक्त पिशाचिनी हूँ मैं, मुझे माँ महिषमर्दिनी के मंदिर जाना है।
गुरुजी कुछ पल दिया को अपनी शांत आंखों से देखते रहे। हालांकि उनके चेहरे पर उलझन साफ दिखाई दे रही थी। उसी मुद्रा में गुरुजी ने अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और एक नंबर मिलाकर बात करनी प्रारंभ की। सामने से उत्तर आते ही वे बोले, कहाँ पर है श्रीमान? उधर से कुछ उत्तर आया। गुरुजी बोले, ओ, गोवा में। घूमना फिरना छोड़कर जितना जल्दी हो सके पहली फ्लाइट पकड़कर मेरे पास आ जाओ, किसी की ज़िंदगी का प्रश्न है। उधर से फिर कुछ उत्तर आया, जिससे सुनकर गुरुजी बोले, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। वहाँ से फिर कुछ कहा गया, जिसे सुनकर गुरुजी हामी भरते रहे। बात खत्म होने पर गुरुजी ने दिया की माँ को बुलाया और कहा, वह कल तक आएगा। आप दिया को कहते रहें, तू दिया है, मेरी बेटी, हमारी बेटी, इसे दोहराते रहें रात भर, कल भी जब तक मैं नहीं आता तब तक। दिया की माँ ने हाँ की मुद्रा में सिर हिला दिया। रात बीत गई। अगले दिन सवेरे सात बजे ही गुरुजी आ गए। उनके साथ एक और आदमी था। चेहरे मोहरे से तो वह आदमी पच्चीस साल से अधिक का नहीं लग रहा था। गुरुजी ने दिया की माँ से पूछा, अब कैसी है दिया? पिता ने जवाब दिया, रात भर सोई नहीं, जैसे आपने कहा था हम उसे वैसा ही कहते रहे। वह पहले तो बहुत गुस्सा हुई, अब सवेरे चार बजे के बाद थोड़ा चुप है। गुरुजी ने उस आदमी की तरफ देखा और बोले, यह जय है, जितना प्रकट है उतना ही अदृश्य। दिया के इलाज के लिए इन्हें बुलाया है, चेहरे पे मत जाना, मेंटेन्ड है। दिया के पिता ने जय को नमस्कार किया तो वह मुस्कुरा दिया और गुरुजी से मुखातिब हुआ। गुरुजी, प्रेत दो प्रकार के होते हैं, एक दूसरे पर चढ़ जाता है और दूसरा वो सिर्फ दूसरे पर ही चढ़ता है, और वो दूसरा और कोई नहीं, वह खुद ही होता है।
दिया के साथ कुछ ऐसा ही हो रहा है शायद। बातचीत करते हुए वो दिया के कमरे के अंदर चले गए। दिया पलंग पर लेटी हुई थी और दिया की माँ दिया से वही कह रही थी जैसे गुरुजी ने कहने को कहा था। जय दिया के पास गया और उसके सिर पर हाथ रखकर बोला, दिया, मेरी बात सुनो, अब मैं ही तुमसे बात करूँगा। मैं जानता हूँ कि तुम थक गई हो, बहुत थक गई हो, तुम्हें नींद आ रही है, सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ। उसके स्वर में जैसा सम्मोहन सा था। दिया ने केवल हाँ की मुद्रा में धीरे धीरे सिर हिलाया। अब जय ने पास ही खड़े गुरुजी की तरफ देखा और बहुत धीरे से कहा ताकि दिया को सुनाई न दे, इसे ट्रांस में ले जा रहा हूँ, अल्फ़ा टेस्ट में ही कुछ पता चल पाएगा। गुरुजी कुछ नहीं बोले। दिया के सिर पर हाथ रखे रखे ही जय बोलने लगा, दिया तुम कल शाम में जाओ और जाकर बताओ तुम क्या कर रही हो। दिया बुदबुदाने लगी, मैं चेरी के साथ खेल रही हूँ। जय ने दिया के पिता की तरफ देखा तो वे बोले, चेरी हमारा पालतू डॉग था। दिया बुदबुदा ही रही थी, मेरा लैपटॉप ऑन था। चेरी भागकर बाहर चला गया और मैं ट्यूशन जाने के लिए कपड़े बदलने लगी। फिर फिर दमन का फ़ोन आया और
और मैं रक्त पिशाचिनी बन गई। मुझे महिष मर्दिनी के मंदिर जाना है। चेरी के रक्त से मेरी प्यास नहीं बुझी।
जय ने दिया के पिता से गर्दन उछालते हुए पूछा, दमन? वे बोले, दिया के कॉलेज में साथ पढ़ता है, चलो उसके पास। कहते हुए जय उछला और बाहर निकलते निकलते दिया की माँ से कहा, आप वही कहते रहिए। दिया के पिता ने दमन के घर का पता मालूम किया और वे जय और गुरुजी के साथ दमन के घर की तरफ निकले। दमन वहाँ नहीं था। जय ने दमन के कमरे के बारे में पूछा और बिना इजाज़त उसके कमरे में चला गया। अंदर दमन का डेस्कटॉप रखा था, उसे ऑन कर वह काफ़ी देर तक खंगालता रहा। दमन के परिवार वालों ने टोका तो उसने कहा, किसी की ज़िंदगी का प्रश्न है, प्लीज़ हेल्प कीजिए। बस इतना कहकर उन्हें टाल दिया। हालांकि दिया के पिता ने उन्हें सारी बात बता दी थी। लगभग एक घंटे बाद जय बोला, चलो। कहाँ चलना है भाई? गुरुजी ने पूछा तो जय ने कहा, माँ महिषमर्दिनी के मंदिर। वे सभी फिर दिया के घर लौटे और जय दिया के पास जाकर बोला, दिया चलो, माँ महिषमर्दिनी के मंदिर चलना है। दिया जैसे नींद से जागी और थके स्वर में बोली, जल्दी चलो। अब वे सभी कार में बैठे। इस बार जय ने स्टीयरिंग संभाला। जय उन सभी को एक जगह लेकर गया जहां जाते ही दिया के पिता बोले, अरे यह तो पुलिस स्टेशन है। जय ने कुछ भी जवाब नहीं दिया और उन सभी को अंदर आने का इशारा किया।
पुलिस स्टेशन के अंदर जाकर जय एक पुलिस अधिकारी के पास गया और पूछा, सर, काम हो गया? वह अधिकारी बोला, हाँ हो गया, जैसे आपने फ़ोन पर बोला। उसकी बात काटते हुए जय तेज स्वर में बोला, दिया आओ। दिया धीरे धीरे चलती हुई जय के पास आई। जय ने उसका हाथ पकड़ा और उसे अंदर के कमरे में ले गया। गुरुजी और दिया के पिता भी पीछे पीछे गए। अंदर दमन बैठा था, जिसे देखते ही दिया की आंखें क्रोध से लाल हो गई। जय चिल्लाकर बोला, दिया, यही है महेश, इसी ने तुम्हारे लैपटॉप का कैमरा हैक कर कपड़े बदलते हुए तुम्हारा वीडियो बना लिया। तुम मंदिर में आ गई हो, अब देखो इसका मर्दन। कहते हुए जय ने इशारा किया तो दो पुलिसकर्मी दमन को डंडे से पीटने लगे। दमन चिल्लाने लगा, मुझे माफ़ कर दो, अब ऐसी गलती नहीं होगी। और दिया मुस्कुराने लगी, जिसे देखकर जय बोला, रक्त पिशाचिनी, तुम्हें जिसका रक्त चाहिए था वह मिल गया, अब दिया को छोड़ दो। दिया ने जय की तरफ देखा, उसकी आंखों में आभार आया। वह बोली, हाँ मैं जाती हूँ। यह कहकर वह बेहोश हो गई। दिया के पिता ने उसे संभाला। जय और गुरुजी दिया के पिता से बोले, यही है असली प्रेत। इसने दिया का ही नहीं, इंटरनेट के जरिए और भी दूसरी लड़कियों के कंप्यूटर के कैमरे हैक कर उनके गलत वीडियो बनाए। दिया को उसने ब्लैकमेल करने के लिए फ़ोन किया। उसकी बात से दिया के दिमाग में शौक लगा और वह ऐसी हो गई। असलियत में और कोई प्रेत नहीं, बल्कि यही साईबर घोस्ट दिया के सिर में चढ़ गया था, जिसका अब अंत हुआ। और इसीलिए मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। गुरुजी मुस्कुराते हुए आगे बोले, खैर, अंत बुरे का बुरा। दोस्तों, अगर यह कहानी आप लोगों को पसंद आई तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाने के साथ-साथ ऑल पर भी क्लिक कर लें, ताकि और भी मज़ेदार और डरावनी कहानियाँ आप लोगों तक पहुँचती रहे।